तो finally Samsung S twenty one F E five G के लिए जो one U I five point one का update है वो इंडिया में samsung ने रोल आउट कर दिया आज 27 फरवरी 2023 को। बात करें update फाइल की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं one thousand three hundred twenty six M B का update है और इस update में फरवरी 2023 का हमें लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच मिल जाता है और इस update में काफ़ी सारे फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर इस नए update में क्या कुछ नए फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं उसका एक क्विक review दूंगा दोस्तों। जानेंगे कि क्या कुछ नए फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स इस नए update में किए गए हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 125 लाइक, 125 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। साथ ही चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं tech dost piyush। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला चेंज है कि update के बाद जब आप लास्ट update चेक करते हैं तो उसका इंटरफेस चेंज किया गया है। इसके अलावा जो update होते समय ऐप्स ऑप्टिमाइज होता है उसके इंटरफेस को samsung ने इस बार जो है वो रीडिज़ाइन किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ चेंजेस हमें देखने को मिल जाते हैं इस नए update के बाद। इसके अलावा कुछ नए विजिट्स ऐड किए गए हैं, जैसे बैटरी विजिट्स ऐड किए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है, फ़ोन का बैटरी परसेंटेज, वॉच का बैटरी परसेंटेज, बड्स का बैटरी परसेंटेज और जो बड्स का कवर है उसका बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है। यहाँ पर जो बैटरी स्टेटस है वो लिस्ट में देखने को मिलेगा और यहाँ पर सर्कल में हमें बैटरी परसेंटेज देखने को मिलेगा दोस्तों। तो कुछ इस तरह से हमें बैटरी परसेंटेज देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी ये यूज़फुल फीचर ऐड हुआ है। इसके अलावा कॉन्टैक्ट्स में हमें दो नए विजिट्स देखने को मिल गए हैं, डायरेक्ट डायल और यहाँ एक और नया विजिट जो है वो ऐड हुआ है इस नए update के अंदर। इसके अलावा बात करें तो वेदर के नए विजिट्स ऐड कर दिए गए हैं। डायनेमिक वेदर विजिट देखने को मिल जाता है, जो कि वेदर के कंडीशन के हिसाब से यहाँ पर जो विजिट है वो शो करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर एनिमेशन भी हमें नया देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो जब आप कॉल करते हैं तो कॉल करते समय यहाँ पर जो इंडिकेटर आता है उसको samsung ने रीडिज़ाइन कर दिया है इस नए update के बाद। इसके अलावा कुछ इस तरह से यहाँ पर लिस्ट में शो करता है बैटरी स्टेटस, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो डायनेमिक वेदर जो है वो कुछ इस तरह से जो है वो शो कर रहा है।
तो यहाँ पर ये कुछ चेंजेस किए गए हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो नोटिफिकेशन पैनल में कुछ नए टॉगल सेट कर दिए गए हैं, जैसे security and privacy, take screenshot, तो आप नोटिफिकेशन पैनल से ही स्क्रीनशॉट को कैप्चर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हमें कलर करेक्शन का एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाता है, कलर फिल्टर का नया ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिक्योर वाईफाई का। इसके अलावा सेटिंग्स में हमें सजेशन देखने को मिलते हैं। अब कुछ इस तरह से one U I five point one update के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसके अलावा मोड्स एंड रूटीन्स में यहाँ पर थिएटर का एक नया मोड जो है वो ऐड कर दिया गया है। तो यहाँ पर नया मोड ऐड किया गया है। इसके अलावा अगर बात करें तो डिफरेंट मोड्स के लिए अलग-अलग वॉलपेपर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। ये भी एक नया फीचर ऐड किया गया है। इसके अलावा वीडियो कॉल इफ़ेक्ट में कुछ इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं और नए फीचर्स को ऐड किया गया है। इसके अलावा बात करें तो वीडियो ब्राइटनेस का एक नया ऑप्शन देखने को मिल गया है। ये जो है video player Google TV, YouTube और नेटफ्लिक्स में काम करता है। जो यहाँ पर ब्राइटनेस है उसको इंक्रीज़ कर देता है दोस्तों। तो ये भी एक नया फीचर ऐड किया गया है। इसके अलावा कैमरा में आप जब सेल्फी लेते हैं तो उस समय आप जो है वो आप जो कलर टोन है उसको चेंज कर सकते हैं, नेचुरल या फिर वार्म। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है वो सेल्फी लेते समय जो है वो कलर टोन चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा जो कलर पैलेट का फीचर है वो हमें कीबोर्ड में भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं one U I five point one update के बाद। इसके अलावा यहाँ पर एनिमेशंस को इम्प्रूव किया गया है। इसके अलावा अगर आप कोई पिक्चर को क्लिक करते हैं तो जो शेडो और रिफ्लेक्शन है वो ऑटोमेटिक जो है वो हाइड हो जाएगी। इसके अलावा और भी काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं गैलरी एप्लीकेशन में। तो काफ़ी सारे फीचर्स और इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं दोस्तों। तो बहुत ही जल्द इसका एक डिटेल रिव्यू आएगा दोस्तों, जिसमें मैं आपको सभी फीचर्स के बारे में बताऊंगा दोस्तों। साथ ही इस अपडेट के बाद कुछ बग्स और प्रॉब्लम्स भी हमें देखने को मिल रहे हैं दोस्तों। तो अपडेट कीजिए अपने डिवाइस को। तो यही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। चैनल पे यदि आप पहली बार आए तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।